Hello friends, Welcome to RK Network. मेरा नाम है राजेश और आज का सेशन स्टार्ट करते हैं तो जो इंटरनेट कनेक्शन टाइप हैं उसी की सीरीज को आगे कॉंटीन्यू करते हैं उसमें आपके इंटरनेट कनेक्शन का एक ओर टाइप से Broadband की के अंदर मतलब broadband जो आपका internet connection होता है उसी में internet connection का एक और टाइप है जिसको हम कहते है कैवल मोडम आपने last series में जाना होगा broadband के बारे में अगर आपने broadband वाली वीडियो नहीं देखिए तो आप मैं description में उसका link देदेता हूँ ADSL, NSDSL इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ internet connection में जो हमारा broadband series है उसमें एक और टाइप की जिसको हम बोलते है cable modem मतलब आप अपने organization में या अपने घर में cable modem internet का भी इस्तिमाल कर सकते हो अब cable modem internet क्या होता है अगेन इसमें भी एक modem लगाया जाता है आपके घर में या आपके organization में और इसमें जो है ना wire use हो रही होती है internet connection आप तक पहुचाने के लिए coaxial cable की जैसे आप लोगों ने देखा होगा आपके घर में जो cable लगा होता है या फिर आपने अगर DTH connection लगवा रखा है इस टीवी का इस्तिमाल किया हुआ है या Tata Sky जैसे आपके DTH connections होते है आजकल की date में अगर आप इसका इस्तिमाल कर रहे हो या फिर आपके घर में cable लगा So coaxial cable जो है networking की दुनिया की सबसे पहली cable थी अब उस coaxial cable को क्यों use करते हैं TV stations के उपर मतलब जो आप TV बगेरा देखते हो अपने घरों में तो जो आपके service provider होते हैं जिनके तुरू आपको cable मिल रहा होता है आपके घरों में TV पे जिससे आप channels देख पाते हो तो उस cable को इ data traveling speed होती है वो coaxial cable में बहुत अच्छी होती है इसी वज़ा से coaxial cable को use करते हैं इसके लाबर जो आपका ccdb होता है ccdb में भी जो आपकी मोटी वाली cable लगती है चाहे वो black color की हो चाहे वो white color की हो वो coaxial cable ही होती है coaxial cable का इस्तिमाल करके ही वही voice and video को concept है तो इस इस्तिमाल हो रहा होता है internet connection देने के लिए जिससे कि आप एक high speed internet को surf कर सकते हो और साथी साथ आप tv पे अपने cable को भी use कर सकते हो मतलब की cable modem में दो facilities होती है आप internet भी चला रहे हो साथी साथ जो एक splitter आप अपने tv के पीछे भी use कर सकते हो जिससे कि आप tv पे अपने channels या episodes को भी access कर सको सो यह था basically cable modem अब जो cable modem होता है उसमें जो speed आती है data transmission की या internet की आप क्या सकते हो वो आपके DSL के मुकाबले ज्यादा high होती है मतलब की cable modem एक expensive भी होता है cable modem की जो cost होती है वो ज्यादा होती है इस compare to आपके DSL connection के लेकिन जो इसकी speed होती है वो DSL से मतलब अच्छी होती है काफी लेकिन यह थोड़ा expensive भी है लेकिन आपको facilities भी दे ही रहा है at all आप इसके through जो है internet भी access कर सकते हो और TV के उपर जो है अपने channels वगेरा जो भी आप कर रहे हो मतलब जो cable आप लगाते हो वो भी आप इसका इस्तिमाल करके use कर सकते हो तो यह था आपका wire telephone lines के through so I think आपको clear हो गया होगा यह concept कि cable modem क्या होता है internet connection में जो हमारा types था cable modem, cable modem internet connection मतलब broadband की series में वो किस तरीके से काम कर रहा होता है so अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो इसको like करना विल्कुल मत भूलिएगा इसको share कीजे ताकि बहुत जादा से जादा उसकी information अपने inbox में चाहिए जितनी वीडियो में बनाता हूं वो आपके mobile phone में या आपके computer laptop पे जहां पे आप internet यूज करते हो अगर आप वो information चाहते हो कि आपको पता लगते रहेगी मैं कौन कौन सी वीडियो बना रहा हूं कौन कौन सी वीडियो को upload कर रहा हूं तो आप उस बैल आइकन को प्रेस करना विलकुल मत भूलिए जो subscribe के जस्ट बगल में एक बैल आइकन है उसको आप प्रेस कीजिए मैं फीर आँगा एक नहीं वीडियो के साथ thanks for watching and good bye